बिस्मिल्ला रह्मान रहीम मेरे पेरे दोस्तों मैं डॉक्टर जयाओल हसन फॉरक्स गुरू की एक और ट्रेनिंग वीडियो के साथ आपकी किदमत में हाज़र हूँ पिछली वीडियो के अंदर हमने फैबनेशी रिट्रेस्मेंट के हवाले से काफी साली डिसकेशन की है हमने अब ट्रेन्ड के अंदर किस तरह से फैबनेशी रिट्रेस्मेंट को टार्गेट्स डिफाइन करने के लिए यूज किया जाता है उसके उपर बात की थी और उसी के साथ साथ हमने एक और वीडियो के अंदर अब ट्रेंड के अंदर ही किस तरह से entry points तराश किये जाते हैं उसके उपर भी हमने बात की थी फैबनेशी retracement को यूज करते हुए आज की इस छोटी सी वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टेक प्राफिट्स को किस जगा पे लगाते हैं तो चलते हैं आज की इस छोटी सी वीडियो को स्टार्ट करते हैं जैसे हमने पिछली वीडियो के अंदर भी बात की है कि फैबनेशी retracement को अप्लाई करने के लिए आपको एक completed previous trend की जुरूइत है यहाँ पर हम देखें तो हमारे पास market एक बहुत अच्छे downtrend के अंदर है लेकिन यह दो तीन candles ऐसी हैं जिन्होंने एक अच्छा uptrend बनाने की कोशिश की थी इसको हम retracement कहेंगे और यही हमारा यही हमारा वो point है जहां पर हम अपने Fibonacci Retracement को apply करेंगे तो चलते हैं यहां से Fibonacci Retracement को ठाते हैं और यहां से लेके यहां तक यानि Fibonacci Market के starting से end तक नीचे से उपर की तरफ हम इसको ड्रा करते हैं downtrend के लिए हमेशा हमें अब एक uptrend की दुरूथ होती है और uptrend के start to end की तरफ हम Fibonacci Retracement को ड्रा करते हैं और देखें बड़ा कमाल किया है इस Fibonacci Retracement ने के market गई है तो उसने 61.8 को break किया तो अगर हम यहां पर entry लिने में interested है तो हमारा take profit 100 अगर 61.8 के बाद हम अपने 100 break होने के बाद हम अपने take profit के बाद करते हैं entry लिने के वाले से तो हमारा take profit 161.8 के करीब होना चाहिए और अगर हम 161.8 break होने के बाद यहां पर कहीं अपनी sell की trades place करते हैं तो हमारा take profit 261.8 के करीब होना चाहिए और देखें market exactly 261.8 को hit किये करिए दो तीन candles ने 261.8 से निचे जाने की कुशिश की है लेकिन OEB candle कामयाद नहीं हो सकी तो हम यहां पर यह अजियम कर सकती है कि market ने 261.8 को strong support के तोर पर यूज करने की कोशिश यहां पर की है और आने वाले दिन हमें बताएंगे यह अभी तो market चल रही है आने वाले दिन हमें बताएंगे कि market किस तरह से इन levels को react करती है तो मुझे अमीद है इस छोटी सी वीडियो के अंदर जो मैंने समझाने की कोशिश की है कि market डाउन ट्रेंड के अंदर किस तरह से अपने target स्केर करती है और हम किस तरह से accuracy के साथ जैसे मैं बार बार कहता हूँ कि fibonacci retracement is a laser focused photo resistance तो यह exactly pinpoint करती है कि market कहां तक जा सकती है लेकिन शर्थ यह है कि आपको fibonacci retracement को अच्छे तरीके से यूज़ करना आ जाए मुझे अमीद है इन्शाला आने वाली वीडियो में और जो पीछे वीडियो में पब्लिश कर चुके हैं अगर आपने विडियो नहीं देखी तो उनको ज़रूर देखे आपको fibonacci retracement के वाले से बहुत सारी कान की बाते हमारी वीडियो से मिलेंगी हमारी वेबसाइट फॉरक्स गुरू बैट PK के उपर यह सारे की सारी वीडियो तरतीब के साथ अवेलिबल है वहाँ से जाके भी आप इन सारी वीडियो को देख सकते हैं इंशाला अगली वीडियो में आपसे फिर मिलाकात होगी तब तक के लिए मुझे डॉक्टर जाहिन हसन को इजाज़त दीजिए अल्लाफेज